हमारे दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके Digital Tyari के इस ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म पर। और मैं फिर से आप सभी के स्वागत में यहाँ पर पल के बिछाए आपका इंतजार कर रहा हूँ, मगर मेरे साथ कोई और भी आपका इंतजार कर रहा है। कौन? आने वाला कॉन्सेप्ट। और वो कॉन्सेप्ट मैंने पिछले सेशन में आपके साथ में डिस्कस भी किया था। मैंने कहा था कि आज जो है वो हम नाउन फ्रेज पढ़ रहे हैं, मगर अगले सेशन के अंदर जो है वो हम पढ़ेंगे शब्दों का जाल, जो कि है नाउन। तो नाउन के इस जाल को समझने के लिए तैयार हो जाइए और इस सेशन को यादगार बनाने के लिए भी तैयार हो जाइए। चलते हैं हमारे कॉन्सेप्ट की तरफ। देखिएगा, games of noun. Games of noun क्या होता है, इसको थोड़ा सा हम एक बार देख लेते हैं। देखिए क्या होता है कि कई बार हमारे जो हमारे जो एग्जाम्स के जो क्वेश्चन आते हैं, हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के जो क्वेश्चन होते हैं, उसके अंदर ठाकुर जो होता है वो शब्दों का जाल फेंकता है। पिछली सेशन के अंदर आपने देखा तो वहां सीक्वेंस का जाल था। वो सीक्वेंस अगर हम सॉल्व नहीं करें, उस सीक्वेंस का हमको पता नहीं हो, तो हमारे जो है वो सारा पड़ा पड़ा या धरा का धरा धरा रह जाएगा। आप एब्स्ट्रैक्ट नाउन पढ़कर चले गए, प्रॉपर पढ़कर चले गए, कॉमन पढ़कर चले गए, फलाना ढिमका सब पढ़कर चले गए, मगर सीक्वेंस नहीं पढ़ा और उसने नाउन फ्रेज दे दिया, तो तुम्हारा तो सारा पढ़ा पढ़ाया साइड में। इसलिए मैंने जो लास्ट सेशन लिया था उसके अंदर बड़ी काम की चीज बताई थी आपको, और वो चीज आप देखो और जाकर के बहुत सारे एग्जाम्स में जो क्वेश्चंस आए उनको देखो, उसके अंदर वो सीक्वेंस मिलेगी आपको और उस सीक्वेंस से रिलेटेड जो है वो क्वेश्चंस भी मिलेंगे आपको। इस बात की गारंटी है मेरी। उसी तरह से मैं आज आपके सामने नाउन के शब्दों का जाल लेकर आया हूं। तो इस शब्दों के जाल को समझना है। ठाकुर क्या करता है कि मिले जुले शब्द जो है ना वो आपके सामने वहां पर किसी सेंटेंस के अंदर एज अ नाउन फिट कर देता है, और हमें अगर उन शब्दों की जो उस, उन, उन, उन शब्दों की जो मेकिंग है, उन शब्दों की जो बनावट है, उन शब्दों के अंदर जो एक एक वर्ड का जो यूज है, अगर वो ढंग से नहीं पता तो हम कहीं ना कहीं उनको गलत करके आएंगे। वो क्योंकि यहां पर आप जितने भी वर्ड्स या वोकैब देखने वाले हो एज अ नाउन, उसके अंदर ज्यादा जालम झोल नहीं मिलेगा आपको, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ एक एक लेटर का जो है वो झोल मिलने वाला है। और अगर वो आपने नहीं पकड़ा, वो अगर आपने दुरुस्त नहीं किया, तो फिर दुरुस्त करने के लिए अगले एग्जाम का इंतजार करना पड़ेगा। और ये जितने भी वर्ड्स मैं लेके आया हूं, ये मैं सारे के सारे जो हैं वो SSC लेवल के होने वाले, SSC लेवल पर होने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम से उठाए हुए हैं ये। और इनसे रिलेटेड कई बार जो है वो स्टेट गवर्नमेंट में भी एग्जाम्स, स्टेट गवर्नमेंट के एग्जाम्स में भी कई बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं और इनको अपना हथियार बनाया हुआ है बाकायदा। तो ये सारे इंपॉर्टेंट है, मगर इतने से काम नहीं चलेगा, इतने से होने वाला नहीं है। ये शुरुआत है, ये मध्य है, मगर इसका अंत जो है वो आपको और ज्यादा मेहनत और और ज्यादा इस तरह के नाउन जो है वो देख करके उसको सॉल्व करके जो है वो करनी पड़ेगी। और इसके लिए अपार भंडार पड़ा है दुनिया में। मेरा काम आपको रास्ते बताना है, उन रास्तों पर चलना जो है, मेहनत जो है वो आपको ही करनी पड़ेगी मेरे प्यारे।
तो मेरे मोहन प्यारे, ये चीजें समझनी है, इन चीजों को, इन चीजों के गहराई को और इन चीजों के महत्व को समझना है। चलिए शुरू करते हैं। तो पहले के अंदर मैं लूंगा यहां पर nouns change their numbers by their endings, यानी कि यहां पर कुछ नाउन्स जो है वो ऐसी यूज हो जाती है जिनके एंडिंग चेंज होते ही उनके नंबर चेंज हो जाते हैं। कैसे? जैसे अगर कोई नाउन सिंगुलर है और उसके एंड का अगर कोई नम-, लेटर अगर चेंज हो गया तो वो सिंगुलर से प्लूरल हो जाती है, यानी कि पूरी स्पेलिंग के अंदर कोई चेंज नहीं, सिर्फ लास्ट में एक लेटर के चेंज से पूरी, पूरे उस नाउन का नंबर बदल जाता है। अब जैसे कैसे, अब अगर सपोज करो कि आपको ये नंबर वाला गेम नहीं पता, तो आपको जहां पर सिंगुलर यूज करना होगा वहां आप प्लूरल यूज करके आओगे, और जहां प्लूरल यूज करना होगा वहां सिंगुलर यूज करके आ जाओगे। यानी कि ठाकुर ने अगर किसी सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब के आगे, सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब के आगे अगर उसने एनालिसिस दे दिया, यानी ई एस, एस ई एस वाला एनालिसिस दे दिया, तो आपको तो नहीं पता होगा, तो आप गलत कर दोगे उसको, वो गलत करके आ जाओगे आप, क्योंकि वो प्लूरल है। और अगर किसी ठाकुर ने प्लूरल वर्ब के साथ में एनालिसिस का एस आई एस वाला एनालिसिस दे दिया तो भी आप गलत करके आओगे, क्योंकि आपको पता नहीं है। तो इसी जाल को समझना है मेरे साथ, और ये कुछ महत्वपूर्ण, कुछ इंपॉर्टेंट शब्द है, इसको देखें एक बार। चलिएगा तो देखते हैं कि वो कौन से वर्ड्स हैं जो एग्जाम्स में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं अपने नंबर चेंजिंग गेम के बेस पर। देखिए एनालिसिस सबसे पहले, तो उसकी स्पेलिंग होती है A N A L Y S I S. अगर एस आई एस से वो एंड हो रहा है तो वो सिंगुलर कैटेगरी में आता है, मगर उसी एनालिसिस में अगर आई हटा करके आप ई कर दो, अगर आपने ई कर दिया तो वो प्लूरल बन जाएगा मेरे दोस्त। तो ये ध्यान रखना है आपको। उसी तरह से एक्सिस, एक्सिस में अगर आई आएगा तो वो सिंगुलर रहेगा, अगर उसमें ई हो गया तो वो प्लूरल हो जाएगा। उसी तरह से देखो क्राइसिस, क्राइसिस में अगर आई है, क्राइसिस लास्ट में एस आई एस है तो वो सिंगुलर है, और अगर, अगर एस ई एस है तो वो प्लूरल है। उसी तरह से हिपोथेसिस के अंदर अगर एस आई एस है तो वो सिंगुलर है, है ना, और अगर ई एस ई एस है तो वो प्लूरल होगा, ध्यान रखिएगा। थेसिस का भी वही गेम रहेगा, इसमें भी आई है तो सिंगुलर रहेगा, ई एस हो जाएगा तो प्लूरल हो जाएगा। उसी तरह से फॉर्मूला, फॉर्मूला, फॉर्मूला का थोड़ा सा गेम देखो आप। फॉर्मूला का एक तो होता है फॉर्मूला, यानी एस लगता है, स्पेलिंग में चेंज नहीं हो रहा है, सिर्फ एस एक्स्ट्रा लग रहा है यहाँ पर, ये एस एक्स्ट्रा लगेगा तो भी सही है, तो भी वो फॉर्मूले का, फॉर्मूला का वो प्लूरल फॉर्म होगी, फॉर्मूलाज, ठीक है। मगर अगर आपको, अब ठाकुर आपको इस तरह की तो चीजें देने से रहा, भाई ठाकुर आपको कोई थाली के अंदर मिठाई परोस के थोड़ी देगा, उसको पता है कि कोई आंख का अंडा भी फॉर्मूला का फॉर्मूलाज कर देगा, अगर उसको प्लूरल बनाना होगा तो वो फॉर्मूलाज कर देगा उसका। ठाकुर क्या देगा? ठाकुर देगा फॉर्मूले। एल देखो इधर एल ए ई, क्या एल ए ई, अगर फॉर्मूला स्पेलिंग के पीछे एल के बाद में अगर ए ई लगता है तो वो भी फॉर्मूला का प्लूरल फॉर्म है। ध्यान रखनी है इस चीज को, नोट कर लेना, गांठ बांध लेना आप, ठीक है। तो फॉर्मूला के दो प्लूरल फॉर्म होती है, एक तो फॉर्मूलाज जो कॉमन है, जो हमें पता ही है, हमें स्कूल लेवल पर भी पता है ये चीज, मगर जो नहीं पता है वो ये है कि एल ए ई यानी ए ई से एंड होने वाले स्पेलिंग में, स्पेलिंग जो होती है फॉर्मूला की, जिसे फॉर्मूले कहा जाता है, वो भी फॉर्मूला का प्लूरल होता है। ध्यान रखना है। इंडेक्स, अब देखो इंडेक्स, इंडेक्स जो है वो एक सिंगुलर वर्ड है, मगर इंडेक्स को अगर आपको प्लूरल में कन्वर्ट करना है तो क्या करोगे? इंडेक्सेस, यानी एक्स के बाद में ई एस लगेगा। और इंडाइसिस, देखो यहां सी ई एस है, तो इंडेक्स की भी दो प्लूरल फॉर्म बनती है, एक तो एक्स ई एस और एक सी ई एस, दोनों ही सही है भाई, ध्यान रखना। एक तो है एक्स ई एस, एक है सी ई एस, तो दोनों ही इंडेक्स की प्लूरल फॉर्म है। तो इंडेक्स की सिंगुलर फॉर्म तो इंडेक्स है और प्लूरल फॉर्म जो है वो इंडेक्सेस और इंडाइसिस है, ध्यान रखना। तो इस चीज की जानकारी आपको होनी चाहिए। तो ये कुछ शब्द थे जो सिर्फ एंडिंग एक लेटर के बदलने से, आई का ई होने से अपना नंबर चेंज कर देता है। तो ये अपने दिमाग में कील ठोक देना, लॉक लगा देना, दिमाग में डाल देना, इनको रट्टे मारने, याद करने, दिमाग में डाल देना, ताला दे देना, चाबी मम्मी को दे देना और कहना कि जब तक सिलेक्शन नहीं हो जाता खोलना मत। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। कुछ सिंगुलर वर्ड है यहाँ पर जो प्लूरल हो रहे हैं, मगर वही वाली बात है कि कुछ एक चेंजेस यहाँ पर भी मिलेंगे आपको। जैसे करिकुलम, जैसे करिकुलम अगर एक सिंगुलर वर्ड है तो करिक्यूला उसका प्लूरल है, तो करिकुलम का प्लूरल क्या होता है? करिकुला। ध्यान रखना, अगर आपको कहीं करिकुलम मिल जाए तो याद रखना है कि वो सिंगुलर है, क्या है वो? सिंगुलर। और अगर कहीं करिकुला मिल जाता है तो भूलना मत मेरे शेर कि वो क्या है, वो प्लूरल है, ध्यान रखना। देखो मैं आपके लिए जितनी मदद आपकी कर सकता हूं ना, मैं उतनी कर रहा हूं। मैं जितने वर्ड्स लेके आ सकता हूं मैं वो वर्ड लेके आया हूं, और एक भी वर्ड जो है वो इधर उधर उधर से नहीं है। बड़ी मेहनत से मैंने पुराने पेपर्स में से टाल टाल करके, छांट छांट करके ये वर्ड लेके आया हूं मैं आपके लिए, जो बार बार पूछे जाते भी है और आएंगे भी, इनमें से आएंगे भी। ये भी हम लोग, मैं यहाँ से मतलब इतना तो मैं कंफर्म हूँ कि इसमें से भी आएगा, मगर मैं फिर भी चाहता हूँ कि आप जब एग्जाम देने जाए तो वो आपकी जिंदगी का आखिरी एग्जाम हो, उसके बाद में जब घर में घुसो तो फिर अपनी वर्दी पहन के घुसो आप, चाहे वो इनकम टैक्स की हो, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट की हो। आई बात समझ में? ठीक है ना? हाँ, मगर छापा मारने के लिए हमारे घर मत आना भाई, ध्यान रखना इस चीज का, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो करिकुलम, करिकुला, बैक्टीरियम, बैक्टीरिया जो है ना, बैक्टीरिया जो आप बोलते हो बैक्टीरिया, बैक्टीरिया प्लूरल वर्ड है, कई सारे भूंगड़ को पता ही नहीं होगा कि बैक्टीरिया जो है वो प्लूरल वर्ड है, एक सिंगुलर वर्ड है। हम बैक्टीरिया को सिंगुलर वर्ड में यूज करते हैं, जनरल लाइफ में कह रहा हूं मैं, यूजुअल लाइफ। तो बैक्टीरिया प्लूरल वर्ड है मेरे प्यारे, ध्यान रखना, क्योंकि ये जनरल यूजेस कई बार एग्जाम में हमें गोडे दे देते हैं भाई, हाँ, घुटने टिकाने पे मजबूर कर देते हैं, है ना। हाँ, मारवाड़ी आदमी है तो फिर थोड़ा कई बार तो यूज करेंगे हमारी भाषा हम लोग, है ना, और बड़ा फक्र से, बड़े गर्व के साथ। चलिए भाई, बैक्टीरिया जो है वो प्लूरल फॉर्म है बैक्टीरियम की, बैक्टीरियम सिंगुलर है। अगर आपको बैक्टीरियम कहीं पर सिंगुलर यूज करना है तो बैक्टीरियम यूज करोगे आप। हम, हमारे दिमाग में ये चीज है कि बैक्टीरिया सिंगुलर है क्योंकि हम घर पर बैक्टीरिया बोलते हैं, और कहीं कहीं तो साइंस स्टूडेंट को भी नहीं पता होगा कि बैक्टीरिया प्लूरल है, बैक्टीरियम सिंगुलर है, मगर मेरे इंग्लिश के स्टूडेंट को पता है आज के बाद। हाँ हाँ, डेटम, देखो डेटा, डेटा कहते तो डाटा, जिसको हम कहते हैं डाटा, तो डाटा जो है वो प्लूरल वर्ड है, डाटा प्लूरल वर्ड है। जो कंप्यूटर ऑपरेटर होते हैं उनको पता है कि डाटा जो है वो प्लूरल वर्ड होता है। डाटा का सिंगुलर क्या होता है? डेटम। क्या होता है? डेटम। डेटम जो है वो सिंगुलर वर्ड है, तो अगर डाटा को कहीं सिंगुलर यूज करना है तो फिर आप डेटम में यूज करोगे उसको। Stadia, stadium, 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 stadium जो है वो सिंगुलर वर्ड है, ध्यान रखना। स्टेडियम का प्लूरल क्या है? स्टेडिया। स्टेडियम्स नहीं, हम कहते हैं ना स्टेडियम्स, स्टेडियम्स नहीं होता, स्टेडिया होता है। तो स्टेडियम्स को नहीं याद रखना है, स्टेडिया को याद रखना है भाई। स्टेडियम, स्टेडियम सिंगुलर वर्ड है और स्टेडियम का प्लूरल स्टेडियम्स नहीं होता, स्टेडियाज। क्या है? स्टेडिया। सिलेबस सिंगुलर वर्ड है, उसका प्लूरल क्या होता है? सेलेबी। क्या होता है? सेलेबी। सेलेबी प्लूरल वर्ड है, सिलेबस जो है वो सिंगुलर है, सेलेबी जो है वो प्लूरल है। देखो आई ध्यान रखिएगा, बी आई, बी आई तक ही रोक देना इसको। तो सेलेबी जो है वो प्लूरल वर्ड है, इसका ध्यान रखिएगा, है ना। रेडियस, रेडियस एक सिंगुलर वर्ड है मेरे दोस्त, है ना। और रेडी ध्यान रखना, डबल आई, रेडियस और उसका प्लूरल बनाना है तो R A D double I करना आपको, वो प्लूरल है। रेडियस जो है वो सिंगुलर होगा, है ना। आगे देखो आप, यहां देखो फिनोमिनन, देखो फिनोमिनन जो है वो सिंगुलर है और फिनोमिना, फिनोमिना जो है वो प्लूरल है। फिनोमिनन सिंगुलर, उसका प्लूरल फिनोमिना। तो कहीं पर भी अगर आपको फिनोमिनन का प्लूरल यूज करना पड़े तो आपको फिनोमिना वर्ड यूज करना, और स्पेलिंग बड़ी डिफिकल्ट है इसकी, बड़ी डिफरेंट स्पेलिंग है, इसलिए इसको अच्छे से याद रखना। क्योंकि मैंने क्या कहा, अगर आप अच्छे लेवल के एग्जाम देने जा रहे हैं, अगर आप SSC लेवल के एग्जाम देने जा रहे हैं ना, तो आप इस चीज के लिए भी तैयार रहना कि एक एक लेटर की भी जो है वो एक एक लेटर के मिस्टेक से भी जो है वो कॉन्सेप्ट बन सकते हैं एग्जाम के अंदर। और ठाकुर बनाता है, बनाएगा भी, इधर उधर कर देगा स्पेलिंग्स में। तो ध्यान रखनी है, स्पेलिंग्स हमारे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। अगर आप लैंग्वेज कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स देने जा रहे हो, एक लैंग्वेज के बेस पर देने जा रहे हो, और SSC CGL का जो पैटर्न है वो तो आप जब जानते ही हैं कि उसके अंदर जो है वो इंग्लिश का वेटेज कितना बढ़ा दिया गया है, कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा इंग्लिश अब आपकी लाइफ के अंदर अगर आप SSC एग्जाम देने जा रहे हैं तो। इसके लिए आप समझिएगा इन चीज़ों को। और मैं नहीं चाहता कि फिर वहां जाने के बाद में हमें ये अफसोस हो कि हमने ये क्यों नहीं पढ़ा, है ना। और वो अफसोस भी घर आके होगा, वहां पे तो होगा भी नहीं अफसोस, <laughs> पता भी नहीं होगा कहाँ कब दिमाग लगाया हमने कि सिलेबस का प्लूरल सेलेबी होता है, स्टेडियम का प्लूरल प्लूरल जो है वो स्टेडिया होता है। तो लगाए, पढ़े, समझे। जीनियस एक सिंगुलर वर्ड है और उसका प्लूरल जो है वो क्या होगा, जीनियसेस या जेनी। या ध्यान रखना ये भी होता है एक, है ना, जीनियस का एक तो जीनियसेस और एक जेनी, जे है ना, जी ई एन डबल आई, ये भी प्लूरल फॉर्म है इसकी। दोनों याद रख लो, स्पेलिंग्स याद कर लेना मेरे दोस्त, ना नहीं हो तो ये कहीं नोट कर लेना, ये पीडीएफ सेव कर लेना और याद रखनी है इन चीजों को, याद रखनी है, क्योंकि यही चीजें हमारे साथ कैरी होने वाली है, बाकी कुछ भी नहीं है, बाकी सब यहाँ यहीं का यहीं रह जाएगा हमारे। अब कुछ स्पेलिंग्स देख लो यहाँ पर एक बार, कैसे ये एग्जांपल्स मैंने कुछ लिए हैं बेसिक्स। देखिए जैसे द सेलेबी, और हमें पता है कि सेलेबी जो है वो प्लूरल है, क्या है, प्लूरल है, है ना, प्लूरल है। तो प्लूरल के साथ में वर्ब कौन सी लगेगी भाई, सिंगुलर लगेगी क्या? नहीं, प्लूरल के साथ में हैव लगेगा। तो यहाँ पर the syllabi have been prepared होगा, सिलेबी हैज नहीं होगा। तो इस तरह से एग्जाम्स में क्वेश्चन बनते हैं, है ना। द क्राइसिस वॉज या वर, क्राइसिस जो है वो सिंगुलर है, हम अभी अभी पढ़ के आए हैं, क्राइसिस क्या है, सिंगुलर है, तो सिंगुलर के साथ में वॉज लगता है, वर नहीं लगेगा यहाँ पर, ध्यान रखना। तो the crisis was not properly handled, ध्यान रखना। तो ये देखो, ये मैंने हाथों हाथ कुछ जीते जागते उदाहरण भी दे दिया आप, जो बहुत बेसिक लेवल के कॉम्पिटिटिव एग्जाम से लिए है, बहुत छोटे लेवल के कॉम्पिटिटिव स्टेट गवर्नमेंट के एग्जाम से में ये आए हुए क्वेश्चन है। और ये बड़े लेवल पर आपको एरर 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 के एरर के रिगार्डिंग पूछे जा सकते हैं, एरर के बेस पर पूछे जा सकते हैं, ये आपको वोकैब के बेस पर पूछे जा सकते हैं ये आपको, मगर पूछे तो जाएंगे, इंपॉर्टेंट तो है, महत्वपूर्ण तो है। तो ये भी एक पार्ट है हमारे हमारे उस स्टडी का, और जो स्टडी हम कर रहे हैं उसको परफेक्ट और बेहतर बनाने के लिए ये चीजें तो करनी पड़ेगी आपको भाई, है ना। नहीं तो फिर जाएंगे बढ़िया तैयार होकर के एग्जाम देने के लिए बड़े कॉन्फिडेंस के साथ में, और भूंगल जैसे शक्ल लेकर वापस आ जाएंगे हम लोग। तो वो नहीं करना आपको, ध्यान रखना। आगे देखो, चलो अब कुछ नया कॉन्सेप्ट लग रहा है इसलिए यहाँ पर बी ऑप्शन आया है। The following nouns are singular with the end of S और ई एस। देखो बड़ा मजेदार चीज है ये, ये यहां पर कह रहा है कि यहां पर कुछ ऐसे वर्ड है जिनका एंड तो एस या ई एस से हो रहा है, क्योंकि इनिशियल स्टेट पर जब आप छोटी क्लासों के अंदर थे, जब आपके मार साहब आपको पढ़ाते थे, मार साहब है ना, बिल्कुल गवर्नमेंट मार साहब नहीं जानते वो वाले, इस तरह के जो मार साहब आते थे ना, हाँ चलो रे किताब निकालो, वो वाले मार साहब। <laughs> तो जब मार साहब आपको पढ़ाते थे तो मार साहब आपको कहते थे कि किसी भी नाउन के साथ में एस या ई एस लगता है तो नाउन क्या बनती है, प्लूरल बनती है। मार साहब की बात जो है ना वो हंड्रेड परसेंट सही है मेरे दोस्त, मगर मार साहब ने हमको ये शब्द नहीं बताए। मार साहब ने ये नहीं कहा कि मैथमेटिक्स के पीछे अगर एस लगेगा तो मैथमेटिक्स सिंगुलर ही रहेगी, ध्यान रखना। मगर आपका ये भाई आपको ये बता रहा है, आपका ये दोस्त, आपका ये मेंटोर, आपका ये सारथी आपको ये बता रहा है क्या कि कुछ नाउन ऐसी होती है जिनकी एंडिंग एस या ई एस से होती जरूर है, मगर जब आप उनको प्रोनाउंस करोगे तो भी वो प्लूरल जैसा साउंड करेगी, मगर वो है सिंगुलर। क्या है वो? सिंगुलर। स्टैटिक स्टैटिस्टिक्स, तो इसमें भी ये सिंगुलर है, है ना। फिजिक्स, देखो फिजिक्स में भी एस लग रहा है, सिंगुलर है। इकोनॉमिक्स सिंगुलर है, पॉलिटिक्स सिंगुलर है, डायबिटीज सिंगुलर है, बिलियर्ड्स सिंगुलर है, मीजल्स सिंगुलर है। और क्या नीचे ये एक स्पेलिंग है जो नीचे थोड़ा सा नीचे की तरफ चली गई है ये, है ना, वेजेस, सॉरी वेजेस, ये स्पेलिंग है, ये लिख लीजिएगा, थोड़ा सा नीचे की तरफ चली गई है पीडीएफ, तो ये ध्यान रखिएगा, वेजेस है ना, वेजेस, वेजेस, सॉरी वेजेस। तो ये है एक, ये सारे जो है वो क्या है, ये सारे वर्ड जो है वो एस और ई एस के साथ में खत्म हो रहे हैं, मगर ये है क्या, ये है सारे सिंगुलर, इनको प्लूरल कतई नहीं मानना है, कतई ही नहीं मानना है। अगर मानते हो तो फिर वो तुम्हारी गलती है, और फिर कहना मत कि सर आपने कहा नहीं था, मैं तो टोक रहा हूं अभी भी। और दिमाग में ये ध्यान रखना, ये पुड़िया, ये गांठ, ये पुड़िया बांध करके जेब में रख लेना कि इन सारे वर्ड्स का जो एंडिंग है वो एस से जरूर हो रहा है, मगर ये है सारे के सारे सिंगुलर वर्ड है। आगे देखो, जैसे एग्जांपल ले लो, मैथमेटिक्स हैज या हैव, हैज लगेगा, मैथमेटिक्स सिंगुलर है, अभी मैं पढ़ाया आपने, माय फेवरेट सब्जेक्ट है ना, पॉलिटिक्स हैज आएगा, इज आएगा, politics is not my cup of tea, politics अपने बस की तो बात नहीं है भाई, ठीक है, और वास्तव मेरे बस की भी बात नहीं है, ठीक है ना। हाँ, मगर जो आप तैयारी कर रहे हैं तो जीके का भी महत्व है, ध्यान रखना, उसमें आप नहीं कह सकते ये चीज। चलिए भाई कुछ अपवाद ले लेते हैं अब, अपवाद, एक्सेप्शन। और मैं देखो, मैं मेरी क्लास में मैं एक्सेप्शन को डेवलपमेंट कहता हूं। ये क्या है? ये डेवलपमेंट है, ये डेवलपमेंट है, ये वो बूस्टर डोज है जो आपको डेवलप करते हैं, आपकी जो चीजें हैं उनको बेहतर से बेहतरीन बनाते हैं। ये आपको, ये आपकी वो ठोकरें हैं जो हर कदम पर आपके सामने आएगी, और हर ठोकर आपको ये सिखाएगी कि तुम जिंदगी में, तुम लाइफ में क्या मिस कर रहे हो, और जो जो सीखते जाओगे वो आने वाले पड़ाव में, आने वाले स्टेशन पर वो गलती दोबारा नहीं करोगे। कार जब स्पीड में लेके जाते हैं ना किसी नए रास्ते पर, तो स्पीड ब्रेकर नजर नहीं आता ना, तो कार यूं ऐसे हवा में उड़ के नीचे गिरती है, तो बंदा सत्य सचेत होता है। वापस जब वो आता है ना तो वो बाकायदा ध्यान रखेगा कि हाँ यहाँ पर एक ब्रेकर आया था। तो ये ठोकरें हैं, ये डेवलपमेंट है जो तुम्हें बहुत कुछ सिखा के जाती है। अब वो अपवाद क्या देखिएगा मैथमेटिक्स को। अब मैं इसको थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल आपको पहले तो समझा दूं कि ये है क्या। देखिए, हमने अभी अभी पिछली क्लास के अंदर देखा था कि मैथमेटिक्स सिंगुलर है, मगर सॉरी मैथमेटिक्स दिखने में प्लूरल है मगर वो यूज सिंगुलर होता है, है ना। उसी तरह से जैसे स्टैटिस्टिक्स जो है वो एक तरह से आ, दिखने में या प्रोनाउंस करने में प्लूरल है मगर वो है सिंगुलर। यहाँ पर भी कुछ खेल ऐसा ही है, मगर यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर इन्हें हम लोग ये कहेंगे कि ये सिंगुलर तो है ही भाई, सिंगुलर तो ये है ही, ये तो है ही, मगर कई जगह ये अपना मीनिंग चेंज करके प्लूरल भी बन जाती है। ये ये कह रहा है। जैसे मैथमेटिक्स जो है, मैथमेटिक्स स्वतंत्र रूप से तो वो सिंगुलर ही है, मगर मैथमेटिक्स का यूज अगर ठाकुर ने किसी सेंटेंस में उसके दूसरे मीनिंग के तौर पर, अर्थ के तौर पर कर दिया ना, तो फिर वो प्लूरल भी हो सकती है। तो यहां पर यह एक्सेप्शन आपको यह सिखा रहा है कि जिन शब्दों को आप पिछली स्लाइड के अंदर सिंगुलर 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 करते आए हो, वो कई जगह पर अपने मीनिंग के चेंजेस होने के साथ साथ में प्लूरल फॉर्म में भी बदल सकते हैं। तो आइए देखते हैं इस खेल को और खेलेंगे और खेलोगे आप मेरे साथ में। कैसे मैथमेटिक्स को अगर आप एक सब्जेक्ट के तौर पर यूज करो, एक विषय के तौर पर, हिंदी मीडियम वाले बच्चे, एक विषय के तौर पर अगर आप यूज करो तो वो सिंगुलर काउंट होगी वाक्य में। मैं बार बार नहीं बोलूंगा, टाइम लगता है ऐसे। मैथमेटिक्स को सब्जेक्ट के तौर पर, किसी विषय के तौर पर यूज करो तो वो करोगे तो वो सिंगुलर होगी, उसके आगे सिंगुलर वर्ब का यूज करोगे। अगर आपने मैथमेटिक्स को कैलकुलेशन के बेस पर यूज कर दिया, कैलकुलेशन के मीनिंग में अगर यूज किया, मैथमेटिक्स कैलकुलेशन के मीनिंग में यूज होती है, कैसे? जैसे यार इस बिजनेस में तो मेरी कैलकुलेशन, इस इस बिजनेस में तो मेरी मैथमेटिक्स काम नहीं कर रही है, इस बिजनेस में मेरी मैथमेटिक्स काम नहीं कर रही है, मतलब इस बिजनेस के कैलकुलेशन में मेरा दिमाग नहीं चल रहा है। तो कई बार मैथमेटिक्स कैलकुलेशन के मीनिंग में भी यूज की जाती है, तो वहां पर वो प्लूरल होगी भाई, वहां पर वो क्या होगी, प्लूरल। ये आप ध्यान रखिएगा, मैं यहाँ पर इस तरह के क्रॉस के निशान बना रहा हूं, ये क्रॉस के निशान गलत नहीं है, ये क्रॉस के निशान ये समझना है कि ये इसका डिफरेंट यूज है, ये तो इसका जनरल यूज है ही है सिंगुलर, ये इसका डिफरेंट यूज है, स्पेशल यूज है, ये ध्यान रखना। स्टार बना देते हैं, क्रॉस नहीं स्टार, तो ये इसका एक स्पेशल यूज है। उसी तरह से देखो स्टैटिस्टिक्स का खेल देखो, स्टैटिस्टिक्स का भी यही है, अगर आप सब्जेक्ट के तौर पर इसका यूज करते हो ना तब तो ठीक है, तब तो ये सिंगुलर ही यूज होगी, मगर आप जब स्टैटिस्टिक्स का यूज फिगर्स के तौर पर करते हो, फिगर, फिगर के तौर पर करते हो, फिगर्स के तौर पर करते हो, तो ये फिर प्लूरल जो है वो यूज होगा, प्लूरल यूज होगा ये। पॉलिटिक्स का भी देखो, अगर आप इसे सब्जेक्ट या डिसिप्लिन के तौर पर यूज करो, देखो पॉलिटिक्स का यूज डिसिप्लिन के तौर पर भी होता है, अनुशासन के मीनिंग में भी पॉलिटिक्स का यूज होता है, कईयों को नहीं पता होगा मगर होता है, ध्यान रखना भाई। तो अगर जब आप सब्जेक्ट या डिसिप्लिन के मैनर में पॉलिटिक्स वर्ड का, मैंने क्या बोला था, नाउन जो है वो वर्ड का खेल है, तो ये शब्द पकड़ने हैं, इनके अथाह सागर में डूबने की जरूरत नहीं है, डूब के मर जाओगे एग्जाम के अंदर, ध्यान रखना। पॉलिटिक्स जो है वो सब्जेक्ट और डिसिप्लिन के बेस पर अगर रहेगी तो सिंगुलर यूज होगा उसका, सिंगुलर यूज होगा उसका। मगर अगर वो विचार, थॉट्स या व्यूज के बेस पर, उसके मीनिंग पर अगर आप उसका यूज करते हो, उस मीनिंग में उसका यूज करते हो, तो वहां पर वो प्लूरल फॉर्म में यूज होगी। तो पॉलिटिक्स के मुख्य चार यूज हैं, एक तो सब्जेक्ट है तो सिंगुलर है, डिसिप्लिन होगा तो भी सिंगुलर होगा, मगर थॉट्स और व्यूज के बेस पर पॉलिटिक्स जो है वो हमेशा प्लूरल जो है वो होगी। उसके अलावा देखो आगे वेजेस, इसका यूज अगर आप पनिशमेंट के तौर पर करते हो तो वो सिंगुलर फॉर्म में यूज होगी, आई बात समझ में। मगर अगर उसका यूज आप अगर वर्क या लेबर के तौर पर करते हो, वर्क या लेबर के तौर पे, तो ये प्लूरल यूज होता है, प्लूरल यूज होता है। तो इन शब्दों को, इन वर्डों को, इस पूरी की पूरी स्लाइड को जो है वो एकदम कहते हैं कि बढ़िया सा गर्म दूध लेना, उसे बढ़िया दूध लाना, उसे गैस पर हल्की धीमी आंच पर थोड़ा सा गर्म करना, उसके अंदर ये सारा जो है ना यूं निचोड़ के एकदम डाल के चम्मच से हिला के पी जाना, ताकि भूलो नहीं, दिमाग में रहे तुम्हारे ये सारी चीजें, है ना। हाँ, ध्यान रखना है भाई। आगे चलते हैं, देखो कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, है ना। द वेजेस हैज या have been paid to workers, देखो वर्कर, वर्कर के मेहनताने के तौर पर यूज किया जा रहा है तो ये मजदूरी है, और मजदूरी है तो फिर वो हैव बीन में यूज होगी, वो हैज में यूज नहीं होगी। मजदूरी अगर आई तो फिर वो हैव बीन में यूज होगी, क्योंकि सेंटेंस ये बता रहा है, देखो इसने वर्कर के मेहनताने की बात करी है। The wages of sin is our death, आई बात समझ में। यहां पर ये क्या है, इज का यूज करेगा, क्योंकि ये जो है वो पाप, पाप का बात कर रहा है, तो ये पनिशमेंट के तौर पर आ रही है यहाँ पर, तो पनिशमेंट के तौर पर जो है वो हम लोग इसको सिंगुलर में यूज करेंगे। इफ माई मैथमेटिक्स इज या are right the answer is six, अगर मेरी कैलकुलेशन सही है तो आंसर जो है वो आठ ही आने चाहिए। मैथमेटिक्स इज या are one of my favourite subject, यहाँ साफ कह रहा है कि ये सब्जेक्ट है, इसलिए हम इसको क्या मानेंगे, इज मानेंगे, सिंगुलर मानेंगे। तो ये एग्जाम्पल भी ये कंफर्म करते हैं कि जो लॉजिक हम पढ़ते हैं, जो कॉन्सेप्ट हम पढ़ते हैं, वो बेसिक ही सही, मगर हमारी यूज, हमारा जो, हमारा, हमारी जो एक एबिलिटी है उसे किस प्रकार से, उसे किस तरह से ये जो है वो कहीं ना कहीं हिलाने की कोशिश करती है, झकझोरने की कोशिश करती है। और हमारे दिमाग की जो खोपड़ी है ना, उसके ऊपर कहीं ना कहीं ये एक प्रहार जरूर है, अगर हम तैयारी बढ़िया और बेहतर तरीके से कर रहे हैं। क्योंकि सीधी सी बात है मेरे दोस्त, अगर मैं रोज, मैं उस टाइप का इंसान नहीं हूं कि आया दो कॉन्सेप्ट ले लिए, दस क्वेश्चन बता दिए, घर चला गया। मुझे पता है कि जब तक बच्चा या जब तक स्टूडेंट नाउन को पूरा शुरू से लेकर जड़ तक नहीं पढ़ लेगा, तब तक एक बच्चा SSC लेवल के क्वेश्चंस अटेम्प्ट नहीं कर सकता। और ये खिलवाड़ मैं नहीं कर सकता, सीधी सी बात है। आगे देखो, चलिए आगे। अब ये कह रहा है कि the following noun are always plural. अब कुछ फॉलोइंग नाउन ऐसी होती है जो प्लूरल ही है, जन्मजात, जन्मजात प्लूरल्स हैं, उनका एंडिंग या स्टार्टिंग से कोई लेना देना नहीं है। एस लग रहा है नहीं लग रहा है, वो है ही प्लूरल। जैसे सीजर्स, ये प्लूरल है हमेशा। बहुत सारी स्पेलिंग्स है यहाँ पे, है ना, टंग्स है ना, फोर्सेप्स, स्पेक्टिकल्स, आर्म्स है ना, tweezers, pliers, binoculars, pants, jeans, trousers, ये सारे के सारे जो है वो प्लूरल्स वर्ब्स हैं, यानी कि ऑलवेज प्लूरल, ऑलवेज प्लूरल। और इनके साथ में वर्ब भी कौन सी लगती है? प्लूरल वर्ब लगेगी। कैसी वर्ब? प्लूरल वर्ब लगेगी। तो ये वर्ड हमेशा प्लूरल होते हैं, रट लेना, याद कर लेना, कोई डाउट नहीं है। शब्द है, याद करना है। क्या कॉन्सेप्ट है इसमें? कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है कि मैं लेकर के समय खराब करूं आप लोगों का, है ना। चलो आगे देखते हैं, अगला, अगला क्या कॉन्सेप्ट है इसमें। देखो ये जो कॉन्सेप्ट है ना, ये ए बी सी, ये तुम्हारे वो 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 तुम्हारे तुम्हारी जिंदगी के अंदर वो पिंच है, वो पॉइंट है जो क्लिक करेंगे कि ये चीज भी याद रखनी है, ये चीज भी याद रखनी है, ये भी याद रखना है, ये भी याद रखना है, इससे रिलेटेड भी पढ़, इससे रिलेटेड भी पढ़ो, इससे रिलेटेड भी पढ़ो। तो ये यही तो है ये सारी चीजें। तो इनके ऊपर फिर क्या ही दिमाग लगाए अपन। चलिए आगे, अब कुछ एक्सेप्शन और आ रहे हैं, देखो क्या कह रहा है ये, but when we use these noun with a pair of, it change into singular. ये तो बच्चे को भी पता है कि अगर आप किसी, आप अगर किसी प्लूरल नाउन का यूज, अगर आप किसी प्लूरल नाउन का यूज अगर आप अ पेयर ऑफ के साथ करते हो तो वो तो वो प्लूरल ही होगा, वो तो वो तो सिंगुलर ही होगा, फिर सिंगुलर होगा वो तो, सीधी सी बात है। वो तो किसी भी बच्चे को पूछ लो आप, पता चलेगा। जैसे दिस सीजर्स इज या आर वेरी शार्प, तो आर आएगा क्योंकि यहाँ आपने इसको खुला यूज किया है। मगर आप अगर कह दो कि a pair of, a pair of scissors कहोगे तो फिर आपको यहाँ पर क्या यूज करना है, यहाँ आप इसको इज यूज करोगे, है ना। ये आर गलत है, यहाँ पर इज आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, इज आएगा। तो सीजर्स अगर खाली सीजर्स यूज करोगे तो यहाँ पर मैंने कहा है देखो always plural, scissors always plural है, मगर अ पेयर ऑफ लगा दोगे इसके आगे, इनके आगे अगर आपने अ पेयर ऑफ वर्ड जोड़ दिया तो फिर ये सिंगुलर बन जाएगा। क्यों? क्योंकि ए जो है ना वो एक को इंडिकेट कर रहा है, यहाँ एक, एक जोड़ा, इसका मतलब क्या है, एक जोड़ा। तो एक जोड़ा, तो एक है तो फिर वो एक ही है, ध्यान रखना है। अ पेयर ऑफ लगते ही ये सारे वर्ड जो है वो सिंगुलर में डिवाइड हो, सॉरी कन्वर्ट हो जाते हैं। फिर Some nouns are always plural. कुछ नाउन्स हैं जो हमेशा प्लूरल ही होती है, जैसे cattle, sheep, deer, gentry, poultry, folk, people. Plural noun, there is no use of a and n before them. ये याद रखना, ये इंपॉर्टेंट चीज है भाई, ये इंपॉर्टेंट चीज है। ये कह रहा है कि ये हमेशा प्लूरल है, ये सारे वर्ड, चाहे कैटल ले लो, चाहे पोल्ट्री ले लो, चाहे फॉक ले लो, चाहे पीपल ले लो, चाहे शिप ले लो, कुछ भी ले लो आप, ये सारे के सारे वर्ड जो है वो जन्मजात प्लूरल है। अगर नहीं दिख रहा है तो ये लो, मोटा मोटा लिख लिया, प्लूरल है। और इनके साथ में एक कॉमन चीज जो है वो ये कह रहा है कि ए और एन जो है वो नो यूज, नहीं, ए एन का यूज बिफोर दैम नहीं करना है। इनके आगे गलती से भी कहीं ए और एन मत लगा देना। द का नहीं किया इसने, इसने द का मना नहीं किया है। मैं फिर कहता हूं, मेरे कॉन्सेप्ट की लाइनों को, एक एक चीजों को समझना है। इसने द मना नहीं किया, इसने ए और एन मना किया। क्यों मना किया? क्योंकि ए और एन जो है इसको फिर एक संख्या में बताएंगे, है ना। जैसे अ कैटल, तो एक कैटल, तो एक कैटल नहीं होगा, कैटल खुद ही प्लूरल वर्ड है, तो वो अपने आगे फिर एक या ए को यूज नहीं करेगा। इसलिए ये मना कर रहा है कि इनके आगे ए एन नहीं लगाओगे गलती से। अगर आता है तो फिर वो एरर है, और उस एरर को सुधार करके अपने मार्क्स ले जाना घर, जो कि एग्जाम में सिलेक्शन का बहुत बड़ा आधार बनेगा तुम्हारा। आगे देखो यहां पर क्या, पुलिस, क्लर्जी, पिजेंट्री, इन्फेंट्री, है ना, टेनेंट्री, है ना, insignia and nobility. Plural noun, there is no use a n before them. वही वाली बात है, उस पहले वाली स्लाइड के अंदर जगह कम थी इसलिए सेकंड वाली स्लाइड में भी कुछ और वर्ड ले लिए। तो ये वर्ड याद हो जाएंगे कि नहीं होंगे भाई? अब ये भी याद नहीं होते तो फिर किस मुंह से SSC का फॉर्म भरा? <laughs> मजाक कर रहा हूँ, हाँ, बुरा मत माना, मेरा परिवार हो यार। अब इतनी क्लासें लेने के बाद में तो मेरी फैमिली हो तुम, मेरे भाई हो, मजाक तो कर, और मेरी बेस, मेरी आदत है यार मजाक मस्ती करने की, बुरा मत मानना। ये वर्ड याद करने, अब जिन्होंने जिन्होंने फॉर्म भरे वो याद करेगा, और फिर आएंगे ये, ये आएंगे वर्ड, ये आएंगे, फिर कहना मत कि नाउन। अब ये पढ़ाएंगे भी नहीं, कौन पढ़ाता है ये, किसके पास टाइम पड़ा कि नाउन में ये सारी चीजें भी पढ़ाएंगे? मैं पढ़ाता हूँ, क्योंकि मुझे आपके एग्जाम और आपके सिलेक्शन की चिंता रहती है, और मैं तो करूंगा। आप भले ही मेरे, मेरे ऊपर हंसो या मेरी मजाक बनाओ, कुछ भी करो, मैं तो आपका भागीदार हूं भाई, अच्छे में और बुरे में। और अच्छा करोगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा, बढ़िया लगेगा जब आपके कमेंट आएंगे, जब आपके मैसेज आएंगे, सर सिलेक्शन हुआ और आपके बताए हुए कॉन्सेप्ट भी आए, तो वो दिन मेरे लिए बहुत बड़ा दिन होगा, है ना। उस दिन मैं भी खुल के पीऊंगा गरम गरम दूध। हाँ, एक्स्ट्रा मत सोचा करो। चलो याद करना है भाई, पुलिस को याद करना है, पुलिस प्लूरल है, है ना। हाँ, एक नहीं होता पुलिस, पुलिस प्लूरल होती है। और इ-, इन सारे के साथ में ए एन मत लगा देना, क्योंकि वो एक संख्या को इंडिकेट करेगा जो नहीं करना है हमको, है ना। अगर कर दिया तो वो एरर है, ध्यान रखना। आगे बढ़ो फिर। अब सम नाउन्स आर अनकाउंटेबल, ये कह रहा है कि कुछ नाउन है यहाँ पर जो ये लेके आया है वो अनकाउंटेबल है। क्या है वो? अनकाउंटेबल। और एक चीज ध्यान रखना, uncountable always singular, uncountable always singular, ये लिख लो कहीं पर, याद रखना, ये रूल बहुत बढ़िया है भाई। जो भी अनकाउंटेबल नाउन होती है वो हमेशा सिंगुलर होती है, उसमें दिमाग लगाना ही नहीं। तो होता क्या है कि अनकाउंटेबल के साथ में हमेशा सिंगुलर वर्ब ही यूज होती है, ये भी ध्यान रखिए। अनकाउंटेबल के साथ कौन सी वर्ब यूज होती है? सिंगुलर वर्ब यूज होगी अनकाउंटेबल के साथ। जैसे achieve, news, information, furniture, luggage, baggage, equipment, है ना, है ना, एटिकेट, ये सारी की सारी जो नाउन्स तुम लेकर आए हो यहाँ पर, है ना, ये सारे नाउन जो है वो क्या है, ये सब के सब जो है वो सिंगुलर नाउन है, क्योंकि ये सारे अनकाउंटेबल है। ये क्या है? अनकाउंटेबल। अचीव अनकाउंटेबल है, न्यूज भी अनकाउंटेबल, इंफॉर्मेशन भी अनकाउंटेबल है, फर्नीचर वर्ड भी अनकाउंटेबल। तुम ऐसा मत करो कि सर फर्नीचर तो काउंटेबल है, आप तो तुम कह दोगे कि सर मेरे घर पे दो फर्नीचर है, एक तो डबल बेड है और एक ये क्या कहते हैं टेबल है, तो मैंने काउंट कर दिया। भाई नाउन, नाउन जो है ना, नाउन जो है, मैं बार बार कह रहा हूं, नाउन जो है वो शब्दों का खेल है, नाउन जो है वो शब्दों का ज्ञान है, इसमें शब्द को ही बेस माना जाएगा, उस शब्द के अर्थ का कोई बेस नहीं है। और जहां शब्द के अर्थ का बेस है वहां पर मैंने लिया है, तुम्हारे बिना कहीं मैंने बता दिया तुमको, शब्द के, शब्द के अर्थ का बेस मैंने तुम्हें बिना कहीं बता दिया। ये देखो, जहां मैथमेटिक्स सब्जेक्ट होगी वहां सिंगुलर, जहां मैथमेटिक्स कैलकुलेशन होगी वहां प्लूरल। तो तुम्हारे बिना कहीं मैं तुम्हारी हर चीज की जानकारी रखता हूं, मुझे पता है कि तुम कहाँ कंफ्यूज होने वाले हो, कहाँ तुम लोग जो है वो अपने आप को पीछे धकेलने वाले हो, मैं बेहतर जानता हूं। इसलिए मैं कह रहा हूं नाउन जो है वो शब्दों का खेल है, फर्नीचर एक शब्द है बस। अब फर्नीचर में डबल बेड है, फलाना है, ढिमका है, पूछड़ा है, वो नहीं देखना अपन को। तो फर्नीचर एक शब्द है और ये अनकाउंटेबल है, इसके साथ जो है वो mostly use some with them. ये कह रहा है कि इनके साथ जो है वो ज्यादातर, मोस्टली मींस ज्यादातर तुम क्या लगाओगे, तुम लगाओगे some, some achieve, some news, some information, some furniture, है ना, ध्यान रखना सम लगाओगे। क्या लगाओगे, थोड़ा सा साइड में आकर के बता दूं, सम लगाओगे। क्या लगाओगे भाई, सम लगाओगे। याद रह जाएगी चीजें, रखनी पड़ेगी, सिलेक्शन चाहे चाहते हो तो याद तो रखनी पड़ेगी, ध्यान रखना, रखनी पड़ेगी चीजें याद। तो always uncountable, always uncountable and mostly use some before them, before them, ध्यान रखना। चलो आगे, आगे बढ़ते हैं। अब आगे कह रहा है कि some nouns are both singular and plural. अरे वाह, ये कह रहा है कि सर ये कुछ नाउन है ना, ये deer, ship, fish, aircraft, innings, ये कह रहा है कि ये ऐसी नाउन है सर जो सिंगुलर भी है और ये प्लूरल भी है, ध्यान रखना। तो यानी कि जब इनको सिंगुलर यूज करेंगे तो इनके आगे हम क्या लगाएंगे, ए और एन लगाएंगे ना। जैसे अभी मैंने पीछे मना किया था कि शीप के आगे जो है वो हमें ए एन नहीं लगाना, मगर तुम अगर ए लगाओगे तो ये एक हो जाएगा, एक भेड़। ठीक है भाई। जब प्लूरल यूज करोगे तो फिर इसके आगे जो है वो ए एन का यूज नहीं होगा। ये वर्ड याद कर लेना, कील ठोक देना दिमाग में, खोपड़ी के अंदर डाल देना इसको, फिर ढक्कन बंद कर देना वापस, याद कर लेना। डियर, शिप, फिश, एयरक्राफ्ट और इनिंग्स, इनिंग्स, इनिंग्स जो है सिंगुलर एंड प्लूरल बोथ, ध्यान रखना। ठीक है, तो ये था नाउन के शब्दों का खेल, अ गेम ऑफ नाउन। और इसी के साथ मैं आज का ये सेशन मैं यहीं रोकता हूं, मगर प्रॉमिस करता हूं कि दोबारा आऊंगा, जादू का पिटारा लाऊंगा जिसमें होगा आपके लिए बहुत कुछ। तो वेट एंड वॉच, इंतजार कीजिए मेरा, बहुत जल्द मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जय राजस्थान।